दोस्तों, आज मैं ऐसी चीज़ों के बारे में बात करने वाला हूं जो आपको कोई नहीं बताएगा। <laughs> अगर कोई नहीं बताएगा तो आप क्यों बता रहे हो? क्योंकि दोस्तों मैं आपका दोस्त हूं, दोस्त दोस्त की मदद करते हैं। तो आइए बात करते हैं ऐसी चीज़ के बारे में। और क्या आपको पता है कि इंडिया में कोई भी बिना अपना नाम शो किए किसी को पैसे नहीं भेज सकता। ये हमारा फाइनेंशियल सिस्टम बहुत स्ट्रांग है। अगर आप किसी को पैसे भेजना चाहते हो, मैं क्रिप्टो करेंसी और गिफ्ट कार्ड की बात नहीं कर रहा, उसके अलावा आप किसी को अगर पैसा भेजना चाहो तो आपका नाम शो होगा ही। ऐसा कोई रास्ता नहीं है कि आपका नाम शो ना हो। यहाँ पर मैं डिजिटल वे की बात कर रहा हूँ। वो अलग बात है कि पैसे का बंडल बना के आप किसी घर में डाल दें, दैट्स अ सेपरेट थिंग। लेकिन इंटरनेट की मदद से, technology की मदद से आप ऐसा पैसा नहीं भेज सकते जिसे ट्रेस ना किया जा सके। और ये बहुत अच्छी बात भी है और बहुत सरप्राइजिंग चीज़ भी है। आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। दुनिया में जितने भी hackers हैं, अच्छे बुरे ग्रे कोई भी, आपको ये लगता होगा कि ये लोग ऐसे डिवाइसेस इस्तेमाल करते हैं जो करोड़ों के आते हैं, जो लाखों के आते हैं। ये जो हैकिंग परफॉर्म करते हैं, वाइट हैट हैकिंग या किसी भी तरीके की हैकिंग, और यहां पर तो मैं सिर्फ वाइट हैट हैकिंग की ही बात करता हूं, इथिकल हैकिंग की बात करता हूं। तो ये जो hackers होते हैं, जो पेन टेस्टर्स होते हैं, ये बहुत महंगे डिवाइस इस्तेमाल करते हैं। ये मिथ है बहुत बड़ा। ज़्यादातर लोगों के पास बहुत बेसिक इक्विपमेंट होते हैं। ऐसे कंप्यूटर्स होते हैं जो आमतौर पर स्टूडेंट्स के पास पाए जाते हैं या नॉर्मल लोगों के पास पाए जाते हैं। बहुत सारे केसेस में तो ये सेकंड थर्ड हैंड लैपटॉप्स भी होते हैं जिन्हें लोग बहुत सस्ते में बेच चुके होते हैं और ये लोग उन्हें बहुत सस्ते में खरीद कर ले आते हैं। तो ये गलत बात है, ये गलत चीज़ है कि महंगे प्रोडक्ट्स hackers जो होते हैं उनके पास बहुत महंगे कंप्यूटर और सिस्टम्स ही होते हैं। कई बार तो ऐसे केसेस भी सामने आए हैं जो एक जीटीए का जो हैकर है उसने एक फायर स्टिक की मदद से जीटीए के सर्वर को हैक किया था। हालांकि ये गलत बात है, इस चीज़ के लिए उसको पूरी जीवन भर के लिए जेल हो चुकी है। लेकिन ये गलत बात है कि करोड़ों के लैपटॉप्स होते हैं इन लोगों के पास, ऐसा नहीं होता। बहुत बेसिक से बेसिक चीज़ें होती हैं इनके पास, जिनके इनके पास अगर कोई बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ होती है तो वो होती है स्किल, जिसका इस्तेमाल करके ये कंपनियों को सिक्योर करते हैं, पेन टेस्टिंग करते हैं, या जिस भी तरीके का वो हैकर है उस तरह की चीज़ें करते हैं। रेडमी कंपनी, शाओमी कंपनी बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ की जाती थी उनके ब्लोटवेयर से भरे सिस्टम से और के लिए, उनके यूआई के लिए, और वो जो अपने मोबाइल फ़ोनों में ऐड दिखाते हैं उस चीज़ के लिए। अब वो अपना हाइपर ओएस लेके आने वाली है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये अपना अलग इकोसिस्टम बनाना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों सच्चाई ये नहीं है और मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता ये सच्चाई है कि ये अलग इकोसिस्टम बनाना चाहते हैं। दरअसल ये अपने MIUI की ख़राब इमेज को ठीक करना चाहते हैं, लेकिन ये पब्लिक को कभी नहीं बताएंगे, क्योंकि बहुत वक्त से मैं भी बोल रहा हूं कि ये Xiaomi के डिवाइस जो इनका हार्डवेयर होता है बहुत कैपेबल होता है, बट ये एक जगह पर मार खाते हैं। इनकी सबसे बड़ी कमजोरी वो है सॉफ्टवेयर।
शाओमी कंपनी को कोई टच भी नहीं कर सकता था, क्योंकि शाओमी कंपनी इंडिया में तब से पकड़ बनाए हुए है जब से बाकी चाइनीज कंपनियां आई ही नहीं थी। सबसे पहले अगर कोई कंपनी चाइना की भारत में आई जिसने स्मार्टफोन में बहुत अच्छा किया तो वो रेडमी ही थी। लेकिन रेडमी पीछे रह गई क्योंकि उसका जो MIUI है वो बहुत आउटडेटेड है, बहुत ब्लोटवेयर से भरा हुआ है, बहुत एड्स दिखाता है, बहुत हैवी है। जिस सिस्टम के आधे रिसोर्सेज तो यूआई खा जा रहा है तो एप्लीकेशन क्या खाक चलेंगी उसमें। इस चीज़ को चेंज करने के लिए वो लोग हाइपर ओएस नाम का एक वेला बेस्ड लिनक्स बेस्ड यूआई लेकर आ रहे हैं। और ये एक फैक्ट मैं बता रहा हूँ कि ये सब चीज़ों को छुपाने वाली बातें हैं, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। ये सच्चाई आपको कोई नहीं बताएगा। अगली सच्चाई दोस्तों ये है कि कोई भी कंट्री जब कोई technology को एक्सपोर्ट करती है तो वो अपने कंट्री की बेहतर बेस्ट technology को कभी भी एक्सपोर्ट नहीं करती। इसीलिए अगर technology में किसी भी कंट्री को आगे बढ़ना है तो उसे वो technology अपने देश में बनानी होगी। फॉर एग्जाम्पल, क्या आपको लगता है कि अमेरिका कोई ऐसी technology किसी दूसरे देश को देगा जो उसे लगता है कि वो बहुत पावरफुल है, जो उसे लगता है कि वो उसकी कंट्री के लिए बहुत ज़्यादा एक एसेट है? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा कोई भी देश दुनिया का, मैं अमेरिका की बात नहीं कर रहा, even China, South Korea, Russia, कोई भी कंट्री अपनी बेस्ट technology दूसरे देश को नहीं देती। वो वही technology बेचती है जो वो किसी उसके किसी काम की नहीं होती या उसके पास 10 से 20 साल पुरानी हो चुकी होती है, जब उसके पास उससे एक बेटर ऑप्शन आ चुका होता है। तो जितनी भी कंट्रियां दूसरी कंट्रियों से technology इंपोर्ट करती है, या तो स्पेस वो एयरक्राफ्ट या वो गन्स या एमुनिशन या फाइटर प्लेन्स, टैंक्स या रडार technology, जीपीएस वाली नेविगेशन technology, कुछ भी, वो सब इंफीरियर क्वालिटी की एक्सपोर्ट की जाती है। हर देश का यही नियम है यार, और ये मैं किसी को बुरा नहीं बोल रहा, लेकिन ये लोग समझते नहीं है। बोलते हैं कि ये technology रशिया से आई है, ये technology जर्मन वाली है। अब जर्मन वाली तो है, लेकिन जर्मनी जो 10 साल पहले रिजेक्ट कर चुकी वो वो वाली आई है। इसीलिए हमारी सरकार मेड इन इंडिया को लेकर, भारत में बनाओ, ये चीज़ लेकर बहुत हुआ। और आपको पता है जीपीएस बहुत अच्छी technology है नेविगेशन के लिए, बहुत अच्छी है, पूरी दुनिया भर में आप रास्ता देख सकते हैं उससे। तो भारत ने ये नाविक क्यों बनाया नेविगेशन? आपको पता चल गया होगा क्यों बनाया। तो अब ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो भारत में बनेंगी और ये बननी भी चाहिए। हम अपने देश से ही एक एडवांस technology बना सकते हैं, किसी की technology इंपोर्ट करके हम technology में आगे नहीं बढ़ सकते। जरा ध्यान देना इस बात पर। अगली चीज़, जो लोग बोलते हैं कि लैपटॉप भाई बहुत बढ़िया होता है, स्टूडेंट्स को लैपटॉप ही क्यों बांटा जाता है, ये लैपटॉप की बातें इतनी ज़्यादा क्यों होती हैं? बोले ये गेमिंग लैपटॉप, ये लैपटॉप, आपको ये सच्चाई कोई नहीं बताएगा। दुनिया का कितना भी पावरफुल लैपटॉप हो, प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो में वो डेस्कटॉप कंप्यूटर से आगे नहीं निकल सकता।
क्यों? क्योंकि लैपटॉप में बहुत लिमिटेड स्पेस है। लैपटॉप के ज़्यादातर जो सीपीयूज होते हैं नॉर्मल लैपटॉप के, वो लो पावर्ड वाले होते हैं। लैपटॉप के बस एक ही यार एक पॉजिटिव पॉजिटिव साइड है कि उसको लेके आप पोर्टेबिलिटी है, लेके आप कहीं घूम सकते हो। स्टूडेंट्स को इसलिए दिया जाता है कि वो क्लासेस जाते हैं, हॉस्टल्स में रहते हैं, उनके पास हॉस्टल में स्पेस नहीं होता, वो क्लासेस में बैग में क्या डेस्कटॉप कंप्यूटर रख के ले जाएंगे, तो ये, और ऑफिस वाले लोग बैग में रख के ले जाते हैं उस कंप्यूटर को, बस ये एडवांटेज है उसका। बाकी अगर परफॉर्मेंस देखी जाए, आपके पास कोई साइज का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कितनी भी स्पेस में आप रख सकते हो, उठा के घूम नहीं रहे हो, तो आपको एक डेस्कटॉप कंप्यूटर ही खरीदना चाहिए। जितने भी लोग आपको गेमिंग के लिए लैपटॉप बोलते हैं, लैपटॉप लेना चाहिए जो कि आपको घर में बैठ के खेलना है, तो वो भाई आपको फिर पा, फालतू पागल बना रहे हो। एक डेस्कटॉप कंप्यूटर ऑलवेज बेटर होता है एक लैपटॉप से, नो मैटर आप कौन सा मॉडल खरीद रहे हो, डेस्कटॉप कंप्यूटर ऑलवेज बेटर। लेकिन हाँ, मोबिलिटी चाहिए, पोर्टेबिलिटी चाहिए, देन ये एक फैक्टर हो सकता है कि आप लैपटॉप खरीदें, उसके अलावा और कोई भी नहीं। लेकिन ये सच्चाई आपको कोई बताएगा नहीं, क्योंकि पूरी लैपटॉप मार्केट ही इसी पे चल रही है। आजकल तो हर चीज़ के लिए लैपटॉप बन रहे हैं, क्योंकि पब्लिक डिमांड करती है। पब्लिक गेमिंग कंप्यूटर की कम, गेमिंग लैपटॉप की ज़्यादा डिमांड करती है। एक लड़का है जिसके घर में तीन चार कमरे हैं, बड़ा पूरा घर है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, लेकिन उसको भी गेमिंग के लिए लैपटॉप ही चाहिए, वो डेस्कटॉप कंप्यूटर नहीं चाहता। क्यों भाई? क्योंकि उसको ये सच्चाई नहीं पता। तो दोस्तों यहाँ पर technology की कुछ ऐसी सच्चाई बताई जो शायद आपकी आंखें खुल गई होंगी। ये टॉपिक तो है सेपरेट वीडियोस के, लेकिन मैंने आपको एक ही वीडियो में सब चीज़ बता दी। आई होप आपको पसंद आया होगा, आपका समय बचा होगा और आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे। इनमें से कुछ तो ऐसी चीज़ होगी जो आपको शायद पूरे दिन बिजी रखेगी, आप उसके बारे में सोचते रहेंगे। सोचना भी चाहिए क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.